हेलो मैं देवजानी गुर विश्वास इंदिरापुरम गाजियबाद से और मैं सबसे पहले थैंक यू कहना चाहूंगी फैविना ग्रूप को एक इतना अच्छा प्लाटफॉर्म देनी के लिए हम जैसे हूम शेफ्स को आज मैं जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है कोकुनट एंड रब्री स्वीट कप एक फ्यूशन डिश है मैं बेंगॉली हूँ और हमारे बेंगॉली में एक दिश है पूली पीठा तो उसी को मैं फ्यूशन टच देके बनाने जा रही हूँ तो आए हम देखते ह कैसे बनाया जाते है ये कोकुनट एंड रब्री स्वीट कप सबसे पहले हम देख लेते है कि ये पिश बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रीटियंट्स चाहिए लोगा पहले यह है कोकुनट पेस्ट एक नारियल का पेस्ट बनाया हुआ है यहाँ पर टू एन हाफ का च थोड़े सी सॉल्ट है इलाची दाना है और किश्मिश को मैंने हाफ कर लिया जो रब्री बनेगी वो रब्री थोड़ी से अलग बनेगी और इंट्रेस्टिंग भी यह मैंने पनीर ग्रेट करके रखा हुआ है यह रब्री में यूज होगा यह मैदा है जो कप्स बनाने के के लिए यूज होके और हमें चाहिए होगा गी एंड फ्राइ करने के लिए वाइट और रब्री के लिए हमें दूद्ध चाहिए होगा यहां पर मैंने ले लिया है आधा लेटर फुल क्रीम मिल्क तो आये अब हम स्टार्ट करते है हमारी रेसिटी की प्रोसेस सबसे पहले जो मैं शुगर सिरब बनाऊंगी जिसमें हम लेंगे एक कप वोटर और एक कप चीनी साथ ही साथ हम कोकोनेट को भी प्रिपेर कर लेंगे इसी ताम कोकोनेट को प्रिपेर करने के लिए पहले हम कड़ाई में थोड़ा सा गी आड़ करेंगे रबड़ी के लिए मैं दूद को भी बॉइल होने रख देती हूँ यह मीडियं फ्लेम पर बॉइल होगी घी थोड़ी से गरम हो गई है तो अब हम इसमें डाल देंगे कोकोनेट पेस्ट को साथ ही डाल देंगे चीनी को भी इसमें भी मैंने एक कप चीनी डाल दिया अभी थोड़ा सा इलाची दाना यूज करेंगे इलाची दाने को मैंने खाफ क्रश किया हुआ है कोकोनेट को चलाते रहना होगा ताके नीचे जलना जाए ये चीनी के साथ पकते पकते एक डो जैसा बन जाएगा तब हम इसको एसे स्टाफिंग यूज करेंगे साथ ही साथ रब्री के लिए मैंने जो दूर चड़ा रहा है उसको भी थोड़ा लेंगे ताकि ये नीचे जलना जाए इसे चलाते ही रहना है अब हमारे जो चाचनी बनाने के लिए रखा था उसे उबा लगई है तो मैं उसमें थोरे से लाची दाना दे रहे लिए चाचनी को ध्यान रखना है ये एक तार वाली चाचनी बनने चाहिए ये धीरे धीरे बनता जाड़ा आ है कलर भी चेंज होने लगे है इसकी चांशनी रख देंगे और रूम टेमप्रिशर पर आने के लिए छोड़ देंगे कोकनट हमारी रेडी हो चुकी है अब हम इसे तंदा होने के लिए छोड़ देंगे दोद में हमारी बॉयल आ चुकी है अब हम इसमें चीनी एड़ करेंगे चीनी आप हमेशा ही अपने अकॉर्डिंग डालिए मैं इसमें आधा कप से थोड़ा ज्यादा चीनी यूज़ कर रही है अब इसे हिला देना है अच्छे से और मिक्स कर लेना है जब तक हमारी रबरी बन के तयार होती है हम कप बनाने के लिए जो मैदे का डो बनाना है वो रैडी कर लेते हैं जिसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर देड कप मैदा अब इसमें मैं एक चुटकी सॉल्ट यूज करूंगी तोरी से शुगर एट करेंगे और इसमें देर चमच घी डालके अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे घी को हमने अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है अब इसमें डो के अकॉर्डिक पानी यूज करेंगे इडो जादर नर्म नहीं होगी थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना चाहिए यहाँ पर देखीजिए हमारी रबरी भी बनने लगी है अच्छे से और दूल पी ठिक होने लगा है मलाय भी जमने लगी है दो हमारी रेडी है देख लीजिए यह ज्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और ज्यादा हार्ड भी नहीं है तो हम इसको थोड़ी दय के लिए रेस्ट करने छोड़ देए देखिए रबरी हमारी बहुत ठीक हो गई है यह नॉर्मल रबरी जैसी लच्छेदार नहीं बनेगी यह थिकन्थ मिल्क हमें इसमें अब डालेंगे जो हमने फ्रेड किया हुआ पनीर रखा था उसको अब हम इसमें मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे इसी टाइम पे फोरी से पुटी होई इलाची दाना हमने रखा था इसको इसमें एड कर देंगे बस 5-7 मिनिट इसको बॉयल करेंगे उसके बाद रेडी हो जाएगी और इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे इसको कंटिनुवसली हिलाते रहना है नहीं तो जो हमने पनीर और चेना भी यूज़ कर सकते है चेना या पनीर जो हमने यूज़ किया है वो नीचे जल ज सकता है रपड़ी हमारी फूरी तरह से रेडी हो गई है अब हम इसे ठंडा कर लेगे जो डो हमने बना के रखा था उसमें से अब हम छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे ऐसे साइस की होनी चाहिए बॉल्स अब हम इसे एक्तम पर्फिक्ट राउंड शेप देंगे देखिए ऐसे हम सभी बॉल्स को राउंड शेप में कर लेंगे यह बॉल्स हमने रेडिक कर लिया है अब इसको हम कप्स के शेप देंगे तो देखिए कैसे लिया जाता है कि मैंने एक कटोरी लिया है इसके बाहर मैं थोरी सी गी लगा लूँग अभी एक बॉल को लेके हातों में एक बार फिर से रोल करके फिर यह जो कटोरी है उससे हम प्रेस करेंगे चाहे तो कोई रोलिंग पिन का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन मैं यह कटोरी का यूस पर रही हूँ अब जो यह फैल गया है इसको मोड लेंगे साइट से प्रेस कर लेंगे और साइट को अच्छे से जोड देंगे देखिए एक कप्च ऐसा शेप आ चुका है तो ऐसे हम सारे बॉल्स की ऐसे चोटी-चोटी कप्स बना लेंगे हमारे कप्स रेडी हो गया है अब हम इसको फ्राइ कर लेंगे यह जो फ्राइ करने के लिए ओयल मैंने गरम करने के लिए छोड़ दिया है लेकिन यह एकदम कम हीट होनी चाहिए मेडियम भीट हो चुकी है अब हम इसमें हलके हातों से इस कप्स को छोड़ देंगे प्राइ होने के लिए कप्स प्राइ हो चुके है एक साइट से इसको थोड़ा फलट देंगे दूसरी साइट भी प्राइ कर लेंगे अच्छे से अब हम इसको उठा लेंगे अब हम इसको उठा लेंगे आवाज से आप लोगो को पता चल रहा है कि इतना फ्रंची होगा क्रिक अब ही कपस है इसको मैं चाशनी में ग़ाज दोंगी चाशनी के अंदर छोड़ देंगे 15-20 मिनिट के लिए ये कप्स जो हमने चाशनी में डूबो के लगखा था वो अब हमने उठा लिया है 20 मिनिट बात अब ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है अब हम इसमें फीलिंग करेंगे अभी ये कप्स है ये चाशनी चे कोटेड है इसलिए मैं इसको थोड़ा जो ड्राइब फूट रखा था मैंने काजू और आमंड उसके ऊपर ऐसे कोट कर लूँगे तो फिर ये एजिस पे ड्राइब फूट का एक लेयर बन जाएगा देखने में भी सुन्दर लगेंगे ये कप्स ऐसे हम बना लेंगे बागी के कप्स ये जो कप्स हमने बना लिया है और इसमें अब हम ये जो कोकोनट की फिल्य है ये डालेंगे ये खाने में बहुत ही टेस्टी होगा इसे हम हर एक कप्स को कोकोनट से फिल कर लेंगे इसे बाकी साड़ों पर भी हम भड़ लेते हैं कोकोनट स्टाफिंग फिल करने के बाद हम इसके उपर से रबरी डाल देंगे दूसरा भी सेम प्रोसेस से रैडी कर लेंगे बस ये पुरी तरह से रैडी है अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी जो हमने हाफ कटट किश्मिश रखी थी वो डाल देंगे डेकोरेशन के लिए ये बहुत ही टेस्टी बनेगा एक तो डेजर्ट है सबको पसंद होता है और ये बनाने के मैंने कोशिश की है क्योंकि सामने ही हमारा फेस्टिगल दूरगा पूजा आ रही है और ये दूरगा पूजा में पुली पीठा माता को ऐसे भोग चड़ाया इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस थोड़ा नया फ्यूशन टच देके बनाया जाए तो ये रेडी हो चुका है हमारा कोकॉनट एंड रबरी स्वीट कप्स पूरी तरह से प्रिपेर हो चुकी है कोकॉनट एंड रबरी स्वीट कप्स इसको मैंने थोड़ा एडिबल रोज पेटल से रेकोरेट किया हुआ है थाइंक्यू सो मच